गुड मार्निंग बच्चो बच्चो आप लोग कैसे हैं बच्चो आप लोग अपना पढ़ाई रोज कर रहे हैं जो आपका क्लास वर्ग दिया जाता है जो आपको होम वर्ग दिया जाता है करने के लिए वो लोग आप लोग रोज अपना पढ़ाई किया कीजिएगा अभी तो आप लोगों की स्कूल बंध है, जब आप लोगों की स्कूल खूलेंगे, तो आपको स्कूल भी जाना होगा, है ना बच्चों, आप लोग अपना परहाई अच्छी तरह से कम्प्लीट करेंगे, बच्चों कल हम लोग ब्याकरन की भासा पढ़े थे, भासा किसे कहते हैं, मैंने कल आपको दो कोस्चन बताया था, और उसके अंसर बताये थे, भासा की कौन-कौन से रूफ है, आज हम लोग थर्ड नंबर पढ़ेंगे, चार भासाओं के नाम लिखिए, चार भासाओं के ना हिंदी, बांगला, संस्क्रीट, उर्दू, व्याकरन क्या काम करता है, सेकेंड नमबर कोस्चन का एंसर है, व्याकरन हमें भासा के सुध्य, रूप का ज्यान कराता है, ठीक है बच्चों आपको इसे याद करना है, और इसे लिखना है, और आपका ये होंबग है, सही उत्तर पर सही का निसान लगाईए यहां पर दिया हुआ है जब हम लिखते हैं तो दूसरा सुनता है बोलता है पढ़ता है देखता है तो जो सही उत्तर है उस पर आपको निसान लगाने है जब हम लिखते हैं तो दूसरा देखता है खौर नमबर जो अच्छे बच्चे होते हैं वे पर हमेशा कैसे बोलते हैं तो जो अच्छे बच्चों होते हैं वे हमेशा सच बोलते हैं ठीक है बच्चों जब हम बोलते हैं तो दूसरा सुनता है ठीक है बच्चों आप लोग इस पर टीक लगाएंगे यह आपका होमबग है आप लोग इस होमबग को करेंगे ठीक है बच् बाद्टू